वाइरल विक में आपका स्वागत है मैं विक मारा आजा आपको एक बहुत अच्छे टॉपिक के बारे में बताने वाला हूँ और ये टॉपिक है रिडियोसिंग एंड फ्लैट रेट का एक्चुली आप में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जिन्होंने कभी न कभी कोई लोण लिया होगा आइदर वो पर्सनल लोण हो, होम लोण हो, कार लोण हो या फिर किसी भी तरह का कंजूमर डूरेबल लोण हो जैसे कि आप कोई मोवाईल पर्चेस कर रहे हैं किसी स्टोर से एंड उसे आप लोण पे ले रहे हैं उसका repayment कर दूँगा, ठीक है, तो यह intention होता है बट, एक बहुत ही बड़ा पंगा होता है finance companies में, banks में, और वो होता है rate का ठीक है, rate एक ऐसी चीज़ है जिसके उपर आपका EMI बनेगा और इसमें बहुत बड़ा पंगा यह है कि rate दो type के होते एक होता है reducing rate, दूसरा होता है flat rate अब reducing और flat rate में difference किया है यह मैं आपको इस वीडियो में complete तरह से बताऊंगा reducing and flat rate कौन use करते हैं, कहां पे use होता है and आपको reducing में benefit है तो कितना है, flat में benefit है तो कितना है या फिर नुकसान है तो कितना है यह 3-4 topics पे मैं discuss करने वाल हो इस वीडियो में तो वीडियो को पूरा देखिएगा आपके benefit के लिए चीज है, हो सकता है कि आपके पास कोई loan चल रहा हो whether वो जो मैंने पहले बता चुका हूँ कोई भी loan चल रहा हो और वो कहीं mistake से आपका हो सकता है कि किसी private financer के यहां से चल रहा हो या फिर कहीं से भी चल रहा हो और वहां से आपका flat rate चार्ज हो रहा है या reducing rate चार्ज हो रहा है तो इस वीडियो में आपको पता चल जागा है कि आपको loss हो रहा है या profit हो रहा है इनकेस आपको loss अगर हो रहा है आप देख रहे हैं कि नहीं मेरा rate यह जा रहा है और इतना महंगा पड़ रहा है मेरा इससे कम में हो सकता कहीं तो आप उस loan को transfer भी कर सकते हैं ठीक है तो transfer का जो process है वो तो मैं आपको next video में बताऊंगा इस video में main है reducing और flat में है difference क्या है and दोनों में से profit किसमें तो सबसे पहले देखे मैंने calculation करके रखा हुए आप लोग के लिए calculation मैंने एकदम basic amount पे किया हुआ है ताकि आप लोगों को problem ना हो ठीक है यह 1 lakh के amount पे मैंने किया है जिससे benefit क्या होगा कि suppose आपके पास कोई भी loan चल रहा हो तो 3,4,5,10,5 रुपे का या औज नमबर में चल रहा हो साधे 5 रुपे का साधे 4 रुपे का साधे 3 रुपे का तो इस तरह का भी अगर amount या फिर 3,20,00, 2,20,00, ऐसा कुछ भी amount भी रहेगा तो easy way में आप calculate करक पाएंगे ठीक है तो यह देखिए, यह जो पहला calculator है, यह आपका है flat rate में, flat rate में क्या है, देखिए मैंने loan amount 1 lakh rupees लिया है, loan term आप यहाँ देख सकते हैं, 5 years के लिए, interest rate जो है 8% है, और यह मैंने date एंजिम किया, 28 September को मैं loan ले रहा हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर आप just इसके सामने देखिए, य total interest, total repayment लिखा हूँ है, यानि कि loan term 5 साल, interest rate आपका 8% है, total interest आपका 40,000 rupees आ रहा है, यानि कि आपको जो 5 years में total interest पेकरना है, वो 40,000 होगा, और यह कैसे होगा, यह मैं बता दे रहा हूँ, एक simple fund है, flat rate का जो calculation है, वो खुद आप कर सकते हैं, in fact, flat rate का जो EMI है, वो खुद कर पाएंगे, क्योंकि उसका formula थोड़ा complicated है, इस वज़े से वो आपको without calculator possible नहीं है, but flat rate का EMI आप खुद अपने calculator पे calculate करके जान सकते हैं, तो देख सकते हैं, total interest आपको 40,000 लग रहा है, 5 years में, और यह कैसे हुआ, suppose मान किसे लिए, एक लाग का loan आप ले रहे हैं, 5 साल के ल परते हैं, तो 8,000 into 5, total 40,000 आपका interest हो रहा है, तो total principal आपने 1,00,000 रुपे लून लिया था, interest 5 साल में आपका हो रहा है, 40,000, दोनों मिला कि आपका 1,00,000 रुपे हो रहा है, यह आपका amount हो जा रहा है, ठीक है, 40,000 रुपीज आपको total देना है, repayment अप क्या होगा, आपका EMI आप देख लिजिए, यह total आपका payment of first year में 28,000 का payment कर रहे है, जिसमें आपका interest 8,000 जा रहा है, principal 20,000 जा रहा है, अब देख सकते हैं, यह आपका EMI details है, ठीक है, 233 रुपे जिसमें से आपका 667 रुपे interest में जा रहा है, 667 रुपे principal में जा रहा है, ठीक है, इस तरह से आपक को प्रॉफिट या लॉस हो रहा है यह आपने देखा फ्लैट रेट का क्यालकुलेशन यानि कि एक लाख रुपए पर आपको यह मैं जो पेमिंट करना है अगले पांस साल तक वो 2233 रुपए पेमिंट करना है अब मैं आपको दिखाता हूं रिद्यूसिंग रेट का एक लाख रुपए का यहां पर मैंने लोन लिया हुआ है यह मैं बिल्कुल आपके सामने दिखा रहा हूं ताकि आपको कुछ ऐसा न लगे कुछ एडिटेड है लोन टेन यूर फाइव यह का है यह माई आप देख सकते हैं यहां पर जश्ट टूज़न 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 आ रहा है 21,658 डिफरेंस कितना हो रहा है 21,658 को आप मैनस कर दिए 40,000 में मैं एप्रोक्सिमेट अमाउन्ट आपको बता दे रहा हूं यह 2930 लगभग लगभग 18,300-18,400 रुपए के आसपस आपको लॉस हो रहा है फ्लैट रेट में ठीक है यहां आपको 18,400 रुपए कम दि आप अगर फ्लैट रेट में कहीं से लोन ले रहे हैं तो वहां पर आपको यह माई 223 रुपए पेमिंट करना है यानि कि आल्मोष्ट आल्मोष्ट 200 रुपए आपको एक्स्ट्रा हर महिने पेमिंट कर रहे हैं आप मल्टिप्लाई कर लिज़े 2000 रुपए हर मन्त को 30,000 रुपए ठीक है वह आप एक और calculate कर लिजगे महाँ से आपको देख जाए calculation तो यह एक difference होगी है ठीक है तो यह आप समझ सकते हैं कितना loss हो रहे हैं आपको rate मैंने कोई difference नहीं किया आप देख सकते है annual rate of interest 8% ही है और 8% मैंने वहाँ भी डाला हुआ था आपको मैं आपको यह मैं चार्ट आपका ग्राफ टाइप में आ रहा है ठीक है तो इसको एक नोर करता हूं मैं मेरा जो major concern वह बताने का आपको profit and loss कहा हो रहा है यह use कहा पे होता है ठीक है यह चीज आपको समझ में आ गई कि आपको reducing rate of interest में low नगल लेते हैं तो वहाँ आपको benefit है reducing rate of interest पर अगर कोई loan में purchase कर रहा हूं यह loan में ले रहा हूं तो उसमें मुझे AMI भी कमा रहा है plus interest भी क्यों कम लग रहा है तो इसका दो major कारण है sorry एक major कारण है और वो एक major कारण क्या है कि flat rate में जब आप loan लेते हैं ठीक है तो उसमें आपका क्या है principal amount same रहता है आप हर ए फर्स्ट मन्थ आपने यह example के साथ मैं आपको बताता हूं ज्यादा हीज़ी रहेगा ठीक है आप यहां देकि फर्स्ट यह रहता है आपने एक लाख रुपए का loan लिया पहला EMI आपने दे दिया 233 रुपए 233 रुपए देने के बाद आपका interest 667 रुपए जा चुका है principal म में क्या होता है कि आपने वन लेक का loan लिया principal amount वन लेक रुपए आपका वन लेक में से 1667 रुपए घट जायागा suppose मान के चलिया आपका 98,000 रुपए बैलन्स बचा तो reducing में क्या होता है कि जो 98,000 रुपए बैलन्स आपका बच रहा है उस 98,000 के उपर interest लगेगा आपको ना सबसे बड़ा major benefit होता है और जिस वज़े से क्या होता है कि interest में इतना ज्यादा आस्मान जमिन का difference हो जाता है almost यह मैंने 1,000,000 रुपए इसके लिए calculate किया तो इतना कमार है बट अगर यही है amount 5,000,000,000,000,000 कराएगा तो एक heavy amount आपको interest के रूप में दिखेगा कि आप 3 लाग, 4 लाग रुपए, 2 लाग रुपए एक्स्ट्रा दे रहे हैं ठीक है, तो इन सब चीजों से आप बज सकते हैं थोड़ा सा knowledge रखने के कारण दूसरी बड़ी बात, ये applicable कहां पे है तो कोई भी consumer durable loan आप अगर लेंगे ठीक है, कोई भी consumer durable loan अगर आप लेते हैं तो उसमें आपका जो rate चार्ज होता है वो आपका flat rate पे चार्ज होता है वो आपको जैसे AC, TV, mobile वगरा लोन ले रहे हैं, वो flat rate पे चार्ज इस होगा बड़, वहीं अगर किसी bank के थ्रू आप लेते हैं ठीक है, तो वहाँ पे हो सकता है कि आपको reducing rate में मिल जाए दूसरा क्या है, कोई भी car loan ले रहे हैं आप personal loan ले रहे हैं ठीक है, home loan वगरा तो NBFC बहुत कम provide करती है, ठीक है बड़, एक और important चीज है कि जो flat rate का fund चलता है, वो maximum NBFC में ही चलता है यानि कि जितनी भी NBFC companies है जो non banking financial sectors है वहाँ पे आपका flat rate में ही calculation होता है flat rate में ही आपको loan provide किया जाता है, वहाँ पे आपका यह नहीं है कि आपको reducing rate पे loan provide किया जागा suppose market में बहुत सारी NBFC है महिंद्रा finance है, चोला finance है, मुथूट finance है, मुरगपपा finance है ठीक है, तो इस तरह की जतनी भी finance company है जना finance है, आसिरवाद finance है अभी बहुत सारी NBFCs और आही रही है market में तो इस तरह की जो NBFCs है, वो क्या है flat rate में आपको loan provide करती है suppose कहीं मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा हूँ और please comment box में कुछ ऐसा मत mention कीज़ेगा जिससे कि किसी को problem हो, अगर ऐसा कुछ ही लगता है मुझे तो मैं उस comment को block कर दूँगा ठीक है, तो मान के चलिए आपको NBFC से car loan ले रहे हैं ठीक है, car loan आपने लिया 8% पे जो की normal चलता है ठीक है, वैसे तो आपका कहीं से भी आप loan लेंगे तो जो car loan का rate vary करता है वो 8% से लेके 10% तक vary करता है car के ओपर depend करता है ये चीज ठीक है, इसका मैं एक specific video आपको कुछिस करूँगा बना के मैं दूँ कि as of now current rate क्या चल रहा है तो suppose 8 से 10% के बीच vary कर रहा है आपने किसी NBFC से loan लिया महाँ पे आपको flat rate में charge होगा interest ठीक है, अगर आप suppose महाँ लिजे 1 lakh का loan ले रहा है आपके सामने example है 40,000 रुपेज आपको interest pay करना पड़ रहा है वही पे अगर आप किसी bank से loan लेते हैं तो वहाँ पे आपको reducing में मिलेगा यह fix है, आप किसी भी bank से loan ले लिजे मतलब इंडिया में जितने भी nationalized bank है कोई भी bank से आप जाके loan लिजे आपको वहाँ पे reducing rate में ही loan मिलेगा and आपको heavy amount में interest का benefit होगा EMI में benefit होगा दूसरा सबसे बड़ा misconception क्या होता है customers में, कि bank में जाओंगा तो सही, but bank में documentation ज़्यादा है तो सबसे बड़ी पात bank में documentation कोई ज़्यादा नहीं है, documentation के मामले में आप से एक तो चीजे एक्ष्टा मांगी जाती है income docs वगरा उसमें भी क्या है, कि अभी बहुत सारी schemes आई है जिसके अंतरगत, NIP के अंतरगत आपको loan प्रिवाइड के जाता है, यानि no income proof, यानि आपके पास कोई income proof नहीं है आपका bank statement अच्छा है आप banking transaction अच्छा करते हैं तो उस basis से भी आपको loan मिल सकता है तीसरा चीज क्या है suppose आपने कोई loan already ले चुका है कोई भी car loan, personal loan आपने ले चुका है क्योंकि home loan वगरा तो आप maximum bank से ही मिलता है तो आपको rate का वैसा problem होता नहीं है बट कोई car loan या personal loan आपने कहीं से भी लिया, suppose बज आज फिंजर्व से लिया आई या कहीं से भी लिया आपने already आपका loan चल रहा है, आप ले चुके है और आपको ये चीज पता नहीं था बट मेरी वीडियो देखने के बाद आपको knowledge हुआ कि आप वहाँ पर बहुत ज़्यादा interest पे कर रहे है ठीक है, तो अगर suppose मान लेजिए वहाँ आपका 5 साल का loan चल रहा है 4 साल का loan चल रहा है, car loan वगरह या personal loan वगरह तो उसे आप transfer कर सकते हैं उसे आप आप आपने दूसरे bank में transfer कर सकते हैं with some conditions होते हैं उस condition को fulfill करने बाद आपका loan transfer हो जाएगा with low rate of interest दूसरा क्या है, आप top up ले सकते हैं suppose मान के चलिए कि आपका कोई car loan है वो loan आपका continue चल रहा है बट क्या है कि आपको उसके साथ कुछ extra amount की ज़रोत पड़ गई then आपने मेरा ये video देखा वीडियो देखने बाद आपको बदा चला कि आप rate of interest ज़्यादा पे कर रहे है interest ज़्यादा जा रहा है, आपका ये माई ज़्यादा जा रहा है ठीक है, तो उस loan को आप top up करा लिजे किसी bank में bank में top up कराने से क्या होगा कि आप अपना पुराना loan close कर सकते है close करने बाद वो loan खतम हो जाएगा bank में आपका loan ट्रांसफर हो जाएगा यहाँ से आपको top up के रूप में कुछ extra amount मिल जाएगा जो आपकी requirement को fulfill कर सके ठीक है, तो इससे क्या होगा आपका rate of interest भी कम गया आपको top up में cash भी मिली है और आपको एक ही loan चल रहा है दो loan भी आपको चलाने की ज़रत नहीं पड़ रही है तो यह सबसे अच्छा major benefit है अब top up कैसे होता है इसके लिए तो मैं आगे वीडियो बनाऊंगा इस वीडियो में इतना ही I hope मैं आपको अच्छे तरीके से समझा पाया है कि reducing rate of flat rate में difference किया होता है वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो please like and share करें और चैनल पर अगर नहीं है तो subscribe करें